नमस्ते प्यारे विद्यार्थी मित्रों, SIDDHI HINDI VIDHYALAYA की ऑनलाइन क्लास में आप सबका स्वागत है। इसके अंतर्गत हम कक्षा तीन विषय पर्यावरण के अंदर अगला पाठ नंबर आठवां फुर्र उसके बारे में अध्ययन कर रहे थे। वीडियो को आगे बढ़ाएँ और अधिक जानकारी प्राप्त करें। उससे पहले सूचना जो कि आगे दे दी है, एक बार फिर से दोहरा रहा हूँ। उसके आधार पर आप लोगों को एग्ज़ाम 18 तारीख से आ रही है। उस 18 तारीख की एग्ज़ाम में आपसे एक से एक से लेकर आठ पार्ट आपकी एग्ज़ाम के अंदर आएँगे, जिसके अंदर अभी आठवां पार्ट चल रहा है। इसमें एग्ज़ाम के अंदर किस प्रकार से पूछा जाएगा उसकी वर्कशीट भी आप लोगों को पहुँचा दी जाएगी। उस वर्कशीट के अंदर एग्ज़ाम की पूरी पेपर स्टाइल रहेगी, आपको उस वर्कशीट के आधार पर पढ़ना रहेगा। और जो मैं पीडीएफ भेजूँ उस पीडीएफ के अंदर विकल्प, खाली जगह और सही गलत होंगे, वो आप लोगों को लिखने रहेंगे। अगले वीडियो के अंदर हमने इन कुछ पक्षियों के चोंच को देखकर उसके बारे में पता लगाया था कि ये किसका चित्र है, और ये सब आपने देखे हैं तो चित्रों को देखकर उस पक्षी का नाम भी आपको पता चल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ये है किस किस के पक्षी, एक तो बगुला है और दूसरा कौन सा चील है, इसकी <clears throat> photo है ये। उसके पश्चात आगे बढ़ते हैं। खाली खाने में किसी अन्य पक्षी की चोंच बनाइए और उसमें रंग भरिए। जो खाली बॉक्स दिया गया है इसके अंदर आपको अन्य पक्षी की क्या बनानी है, चोंच बनानी और उसका नाम लिखकर उसमें रंग भी भरना है। उस पक्षी का नाम लिखिए। पक्षी की चोंच कितनी अलग-अलग तरह की होती है, उतना ही अलग-अलग तरह का होता है उनका भोजन। पंछियों की चोंच अलग-अलग तरीके होती है, हर पंछी की चोंच अलग-अलग है। उसी प्रकार उसका भोजन भी क्या होता है, अलग-अलग होता है। पक्षी की तरह की चीज, तरह तरह की चीज़ें खाते हैं। पक्षी तरह तरह की चीज़ें खाते हैं। कोई फल खाता है, कोई बीज खाता है, कोई कीड़े मकोड़े खाता है, तो कोई मछली खाता है, बराबर। जैसे कि तोता है। <clears throat> उसके पश्चात दूसरे भी जो पक्षी वो फल खाते हैं, जो कबूतर है वो बीज खाते हैं। उसके पश्चात जो दूसरे पक्षी है, बराबर है, वो सब क्या खाते हैं, कुछ कीड़े मकोड़ों को खाते हैं। तो बगुला है वो मछली को खाता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। नीचे इन्हीं पक्षियों के भोजन के आधार पर उनको मैं उनके साथ जोड़ना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जोड़ता हूँ, आप लोग इसको देख देख कर जोड़ लेना, ठीक है। देखो पहला है ये, वो खाता है चिड़िया को, फिर उसके पश्चात ये तोता है वो खाता है मिर्ची, कबूतर है वो खाते हैं दाने, सॉरी, कबूतर है वो खाते हैं दाने, ठीक है। हम्म, एक मिनट हाँ। चलो ये मैं जोड़ता हूँ, ये पहला है वो, एक मिनट सॉरी हाँ, ये मैं जोड़ता हूँ। ये जो पहला है वो चिड़िया को खाता है, दूसरा चूहा खाता है, ये तीसरा है वो किसको खाएगा, ये <clears throat> तोता है वो मिर्ची खाएगा, और कबूतर है वो, सॉरी, कबूतर है वो दाने खाएगा। तो इस प्रकार से आपको इसमें से देख देख कर जोड़ना रहेगा, ठीक है। तो इस वीडियो को स्टॉप करके इसको देखकर जोड़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं। क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि पक्षी उड़ने, चलने और गर्दन घुमाने के तरीके अलग अलग है? मैना झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है। आप लोगों ने पक्षियों को ध्यान से देखा होगा तो सभी पक्षियों के उड़ने के, चलने के और गर्दन घुमाने के तरीके अलग अलग हैं। जो मैना होती है वो झटके से क्या कर सकती है, अपने गर्दन घुमा सकती है आगे पीछे। उल्लू तो अपनी गर्दन पीछे तक घुमा सकता है। क्या आप भी ऐसा कर सकते हैं? उल्लू अपनी गर्दन वो पूरी पीछे घुमा सकता है, हम ऐसा कर सकते नहीं हैं। कई पक्षी ऐसे हैं जो हमारी बोली की नकल कर सकते हैं। क्या आप ऐसे किसी पक्षी का नाम जानते हैं? उसका चित्र अपनी कॉपी में बनाइए, रंग भरिए और उसका नाम भी लिखिए। हाँ तो हम जानते हैं ना ऐसे पक्षी को, कौन है? तोता, जो हमारी बोली की नकल कर सकता है। तो आपको अपनी कॉपी के अंदर तोते का चित्र बनाना है और उसके अंदर रंग भरना रहेगा। अब नीचे लिखा है अवलोकन करना, आपको अपने घर से बाहर निकलना है, वहाँ जाकर तरह तरह पक्षियों को देखने है, उनके पंखों को, उनके गर्दन वो किस प्रकार से हिलाते हैं वो देखना है, उनकी आवाज़ कैसी है, और इनमें से किसी तीन पक्षियों की आवाज़ को आपको नकल करनी है और उसकी तरह गर्दन हिलाकर अपने साथियों को बोलना है कि वो पहचाने कि आप कौन से पक्षी की नकल करते हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पक्षियों के पंख अलग अलग रंगों व डिज़ाइन के होते हैं। आप लोगों ने देखे सभी पक्षियों के पंख कैसे होते हैं? अलग अलग है। कौवे के, कबूतर के, मोर के, तोते के, सबके पंख अलग अलग होते हैं। उनके पंख उड़ने में मदद करते हैं। वो पंख क्या करते हैं? उनको उड़ने में मदद करते हैं। इतना ही नहीं, पंख उनके शरीर को गर्म भी रखते हैं। और जो पंख है वो क्या करते हैं? उनके शरीर को गर्म रखते हैं। समय समय पर पक्षियों को पुराने पंख झड़ जाते हैं और नए पंख आ जाते हैं। और समय समय पर क्या होता है? पक्षियों के पुराने पंख जो होते हैं वो झड़ जाते हैं और उसकी जगह पर नए पंख आ जाते हैं। आपने भी कई बार पक्षियों के गिरे हुए पंखों को देखा होगा। तो आप लोगों ने भी अपने घर के आसपास, गांव में, आंगन में, यहाँ पर आप गलियों के अंदर भी पंखों को जड़ा हुआ पाते हैं, बराबर है। तो क्या हो गया, पुराने पंख होते हैं वो झड़ जाते हैं। पक्षियों के गिरे हुए पंखों को इकट्ठा कीजिए और उनके रंग, आकार और आकृति पर चर्चा कीजिए। अब इन गिरे हुए पंखों को आपको इकट्ठा करना है और वो किस पक्षी का है उसका रंग, आकार और आकृति आपको बनानी है। और एक पक्षी का चित्र अपनी कॉपी में बनाइए और उस पर पंख चिपकाइए। तो ऐसा ही एक पक्षी का चित्र आप बनाओ और उसके पंख जो आपने इकट्ठा किए उसको आपको उसके ऊपर चिपकाना रहेगा और उसका नाम भी लिखिए। पक्षियों के अलावा और कौन कौन से जानवर है जो उड़ सकते हैं? पक्षियों के अलावा और कौन कौन से जानवर है जो उड़ सकते हैं, उसके बारे में आपको नीचे नाम लिखना रहेगा। तो पक्षियों के अलावा कौन उड़ सकता है? एक तो तितली, मधुमक्खी, तिलचट्टा, चमगादड़। कौन कौन? तितली, मधुमक्खी, तिलचट्टा, चमगादड़, बराबर। ये सब क्या हो सकते हैं? उड़ सकते हैं पक्षियों के अलावा। आप अगर आप भी पक्षियों की तरह उड़ सकते हैं तो कहाँ कहाँ जाते, क्या क्या करते हैं? हम भी उड़ सकते तो हम बड़े बड़े पहाड़ों पर, आकाश में, दूर दूर की नदियों के किनारे जाते हैं और आकाश में बादलों के साथ मस्ती करते। यदि पक्षी उड़ न सके, बस अपने पैरों पर ही चले तो क्या होगा? यदि पक्षी उड़ न सके, बस अपने पैरों पर ही चले तो क्या होगा? क्या होगा? वो लोग सही से अपना उड़ नहीं पाएंगे, खाना नहीं ढूंढ पाएंगे, क्योंकि पैर तो उनको छोटे छोटे और कब चल के कब कहाँ पर पहुँचेंगे, तो उसका जीवन वो पैर के बिना, पंखों के बिना उनकी कल्पना नहीं की जा सकती। ठीक है, यहाँ पर तुम्हारा आठवां पाठ समाप्त होता है और हमारा इस सत्र का सिलेबस भी समाप्त होता है। ये आठ पार्ट तक आपको एग्ज़ाम के अंदर आएगा, इसके अंदर से आपको पढ़ना रहेगा। आशा रखता हूँ आज की वीडियो में सबको समझ में आया होगा। वीडियो को सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you.